हलो फ्रेंज वेलकम बैक तो मैं चानल दिस शेवाम आज इस वीडियो में मैं कुछ पांच ऐसे टिप्स या पॉइंट्स शेयर करूंगा कि क्यों आप इंस्ट्राइम पे फॉलर्स गें नहीं करवा रहे हैं इसको टाकल करने के लिए क्या करना होगा तो इसब वीडियो में मैं ओचीज क्लियर बोरूगा जो ठोड़ी इनवीडियो थोड़ी इंफॉरमिटिव वार्य है तो इस वीडियो को लास्त तक देखेगा और मेसाब बढ़ने रही हैं एंदेट्च ये फिल वीडियो को कर दिये एंड उसके बाद कुछ दिन का गैप लेकर दूसरा फोटो पोस्ट कर रहे है तो यह जो गैप पीछ में आते हैं दू-तीन दिन का इसके कारण क्या होता है कि आपकी जो और इस बनने वाई होती है ना वो बनने पाती है और जब बनने पाएगी तो आपका जो पोस्ट होगा वो ज्यादा लोग तक पहुंशेगा नहीं एंड आपको जो फॉल्वर से वो गेंड नहीं हो पाएगा तो इसीच को टाइकर करने के लिए क्या करना होगा कि आपको रेगुलर बेसिस पे फोटो पोस्ट करनी होगी लोग उसको जयादा पसंद करें तो यह होगया पहला टिप एंड इसेड टिप बात पर दो नोट नित्राइक्टिं के और फॉट्वरफर तो इसमें क्या होलता है कि आप किसी अदर फोटोर के पोस्ट लेंगे और क्या होलता है कि उसमें जो फॉटो पॉस्ट किया है वो आपको पसंद आए बट आप उसमें कुछ रिस्पॉंस नहीं कर रहे है तो अगर आपको कुछ फोटो पसंद आए तो उसको आप बताए कि हां मुझे फोटो पसंद आई है आप कमेंट कीजिए उस पोस्ट पे ज्यादा उसमें कुछ ऐसा को दिख रहा है कि यह बहुत है तो इसमें क्या होता है कि अगर आप अपने स्टूरी को पोस्ट करेंगे तो आपका जो होगा स्टूरी पे वह भी इंक्रीज होगा एंड यह होगा तो लोग खुद आपके पेज पे आएंगे अगर आप कुछिच को इंस्पायर होगे आप अपना कंटेंड करते हैं तो लोग आपको भी पसंद करेंगे और आपको भी फोलोग करेंगे तो यह होगा सेकेट टिप्स थर्ड पॉइंट यह हो सकता है कि जो कंटेंड है आपका वो क्रेटिव नहीं है और इसकेस में क्या होता है कि आप कोई फोटो पोश्ट कर रहे हैं जू सब्वी लोग अब हमकी जो फोटॉ तो कि यह आपका पनला करेंगे 3 और लोग को पसंद है तो कमेंट शेर बहुर सकते तो यह चीज होता है कि आपकी फोटो स्टेंड आपने चाहिए वागी अगर फोटोगर्पर के फोटो से तो यू शुड मस्टी क्रेटिव ओके एंड यह था था फॉर्ट पॉइंट की बात करते हैं तो नॉट गिविंग मच टाइम ऑन दी इंस्ट्राइम प्लाटफॉर्म अगर आप इंस्ट्राइम प्लाटफॉम पे ग्रोव करना चाहते हैं और इसको कम टाइम दे रहे हैं ज्यादा टाम इस्पेंड नहीं करें इस्ट्राइम पे तो आप ग्रोव नहीं कर भाएंगे ठीक है एंड आप ताम देने का मतलब यह हुआ नहीं कि फूरा दिन बर उस सकते हैं और साथ में ही जो फोट आपको पोश्ट करनी है वो भी पोश्ट रेगुलर बेसिस पे करना होगा तो और इस्ट्राइम पर जादे पार देंगे तो आप जादा लोगों से अप्रोच करेंगे और जो अब बाकि लोगों से बागी फोट्राइफर से वो भी आपको को हम करेंगा तो यह सब चीज है यह आपको इंस्टाग्राम पे ग्रोव करने में आपको फॉल्वर गेंज जरूर होगा लास्ट पॉइंट यह हो सकता है कि नंबर आफ पोस्टिंग पर डे मतलब कितना फोटो पर डे आप पोस्ट कर रहे हैं वह भी मैटर करता है अब पूर अबरेज 1.5 फोटो पर डे पोस्ट करते हैं तो आपको इस एंप को लेके चलना है तो आपको अच्छा करना होगा एंड पर डे एक से तीम फोटो पोस्ट करनी होगी विद क्रेटिव कॉंटेंट एंड ऐसा निकी कुछ भी क्लिक करके पोस्ट कर दी हैं आपको फॉल्वर है तो उस इसको महाइं पर रखने है नाहोगा और और हां जो ओने डूपने में चलना होगा है अपको अदर फोटोगर कर एंड थे दिस क्वेरेग CHS एक पॉइंट मुझे अभी याद आया तो यह बोनस पॉइंट है कि में भी नॉन फॉलरिंग दा राइट फॉटॉफर्फर्स और पॉसंद आ रहा है जिसका काम आपको पसंद आ रहा है जिसकी जो फोटोज है वो पसंद आ रहे हैं तो लेकिन आप फोटोज बस लाइक कर र रहे है लाइक कर रहे है बट काम पसंदार लेकिन फिर भी आफ नहीं कर रहे है तो यहां पे फ्वड राइक होता है तो क्या होगा उसमें फिर कि लोग आपको इंटराइक नहीं करेगा कैई करेकर आपसे कॉंदेशन नहीं करेगा तो उस सीज को बना रखने के लिए किसी पसंद कर रहे हैं तो उनका जो अकाउंट उनको फॉलो करने कीजिए एंड इस इस इड तो फ्रेंग इस वीडियो देन दो जिए अब थाम्स अप और आपको ए वीडियो तो बिना लाइक किये नहीं चाहिएगा और मेरे चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए बेल जाया है और इस वीडियो से रडिट कुछ भी आपको पुछ नहाँ सजेशन और कुछ शेया करना हो जस्ट ले में ने कमें बोस्ट आपको एंड विल्ते पिड अगली वीडियो में तब तक हेली बबाई एंड टेक्या अब आपको